Hello my soul family, कैसे हैं आप सब? एंड I hope आप सब अच्छे होंगे, सुरक्षित होंगे और अपना इनर वर्क ज़रूर कर रहे होंगे जहाँ पे भी होंगे। मैं आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ अपने इस चैनल में। Thank you so much मेरे इस चैनल को इतना प्यार देने के लिए। And I am very glad कि मैं आपकी किसी भी तरीके से हेल्प कर पाती हूँ, चाहे वो कोई इंफॉर्मेशन शेयर करके हो या फिर टैरो कार्ड रीडिंग के थ्रू। अगर आपने अभी तक मेरा ये चैनल नहीं सब्सक्राइब किया है तो please like, share and subscribe to the channel. And आप भी मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं अगर आप मुझे कुछ भी बताना चाहते हैं तो। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। और आज का वीडियो है पार्ट नंबर 15, जो कि कंटिन्यूएशन है, जो कि हम सीरीज़ कर रहे हैं उसका ही पार्ट नंबर 15 है। सो, अगर आपने वो पार्ट्स नहीं देखे हैं अभी तक, पार्ट नंबर 1 से लेके पार्ट नंबर 14 तक, तो प्लीज़ जाइए पहले उन वीडियोस को देखिए, फिर इस वीडियो को देखेगा। <clears throat> तो जैसे कि हमने पार्ट नंबर 14 में जाना कि हमारा लेमोरिया डिस्ट्रॉय हो गया, हमने ये भी जाना कि लेमोरिया जो है वो कहाँ पे है, हमने ये भी जाना कि अंटार्कटिका, सॉरी अटलांटियन जो है सिविलाइजेशन जो था वो कहाँ पे था, और हमने ये भी जाना कि कैसे हमारी थर्ड सीडिंग शुरू हुई बहुत ही एडवांस जेनेटिक कोडिंग के साथ में। पहले स्टार सीड्स को सीड किया गया, उसके बाद में फिर क्लोइस्टर रेसेस को सीड किया गया, उसके बाद में हमने रूट रेसेस को सीड किया। हमने ये भी जाना कि जब लेमोरिया डिस्ट्रॉय हुआ उस टाइम पे अटलांटियन कॉन्टिनेंट जो था उसके अंदर जो है एक पोर्टल बनाया गया था जो कि कनेक्ट करता था, जो एक रास्ता था, पैसेज वे था जो कनेक्ट करता था आर्क ऑफ the covenant से और इनर अर्थ पोर्टल से। लेकिन इस पूरे कोलेजन में, इस पूरे एक्सप्लोजन में जो है वो जो ग्रिड्स थी वहाँ की, ओके, अटलांटियन कॉन्टिनेंट की जो ग्रिड्स थी वो अनस्टेबल हो गई, जिसकी वजह से वहाँ पे अब वो दरवाज़ा डैमेज हो गया, वो पोर्टल डैमेज हो गया, वो ग्रिड्स डैमेज हो गई, जिसकी वजह से उस पोर्टल को शिफ्ट कर दिया गया इजिप्ट में। ओके, इजिप्ट में शिफ्ट कर दिया और उसको वापस से रिस्ट्रक्चर किया गया। ओके, गार्जियन रेसेस ने एक्सप्लोजन्स होने के बाद में उस पोर्टल पैसेज को अटलांटियन कॉन्टिनेंट से निकाल करके इजिप्ट में जाकर के इसको वहाँ पे प्लेस कर दिया, because वहाँ पे जो अर्थ की ग्रिड्स थी वो बहुत ज़्यादा स्टेबलाइज थी। मैंने ये डायग्राम बनाया है, I hope आपको दिख रहा होगा, एंड I am sorry मेरी ड्राइंग थोड़ी ख़राब है, ओके, लेकिन बट मैंने कोशिश की है कि मैं थोड़ा आपको क्लियरली समझा पाऊँ। आ, हम इस चीज़ को मैप से समझने की कोशिश कर रहे हैं कि कैसे जो पिरामिड्स थे वो कनेक्टेड थे इनर अर्थ से। ओके, सो ये हमारा अर्थ का ग्लोब है। ओके, यहाँ पे ये नॉर्थ पोल है, ये साउथ पोल है। ओके, सो जैसे कि आप देख रहे हैं यहाँ मैंने लिखा है Agartha land of advance races city of Shambhala. ये हमारा इनर अर्थ जो है वो बनाया हुआ है मैंने। सो, यहाँ पे बेसिकली Pyramids of Giza हैं। ओके, ये रास्ता जो है कनेक्ट होता है जो सीधा जाकर के इनर अर्थ में कनेक्ट होता है। यहाँ लिखा है man made tunnels. Okay, so यहाँ से रास्ता बनाया गया था। पिरामिड ऑफ गीज़ा जो थे, इजिप्ट जो था एरिया, यहाँ पे उन्होंने जो है पोर्टल्स बना दिए थे जो कि डायरेक्ट कनेक्ट कर रहे थे पोर्ट, पोर्टल पैसेज से। एक रास्ता था जिस रास्ते से आप आर्क ऑफ द कवेनेंट में जा सकते हो, जिस रास्ते से आप इनर अर्थ में जा सकते हो। ओके, सो ये एक मैंने मैप बनाया ताकि आप समझ सकें। यहाँ पे हमारी आइस है जो मेल्ट हो रही है। ओके, फिर उसके बाद में यहाँ आपने ये नाम बहुत सुना होगा, एंड्रमल ब्राइड फ्लाइट 1947। आप इसको गूगल पे भी डालेंगे तो पता चल जाएगा। ये वो थे जिन्होंने एरोप्लेन उड़ाया था नॉर्थ पोल में, वो गए थे और उन्होंने इनर अर्थ में एंटर किया था। सो बेसिकली उनकी फ़्लाइट यहाँ से एंटर करके वो यहाँ एंटर हो गई थी अगरथा में। ओके, सो वो यहाँ उनको आप पढ़ सकते हैं गूगल पे डाल करके, आपको ये मिल जाएंगे वहाँ पे। ओके, उसके बाद में हमारे यहाँ पे फॉरेस्ट है। ओके, यहाँ सिटी बनी हुई है। ये बहुत सारी सिटीज़ यहाँ पे अंदर अंदर अलग अलग सिटीज़ बनी हुई हैं। जैसे मैंने अपने पिछले पार्ट्स में बताया कि जो इनर अर्थ है वो प्रॉपर एक अर्थ है और यहाँ पे प्रॉपर सिटीज़ बनी है, काफ़ी सारी सिटीज़ हैं। अगरता एक सिटी है, एक लैंड है, एक सिटी ऑफ शंभाला है, यहाँ पे एक सिटी है, यहाँ पे सिटी है। ओके, यहाँ पे हमारा पूरा ओशियंस है। ओके, यहाँ नीचे साउथ पोल में स्मॉल एंट्रेंस है। सो जैसे मैंने अपने पिछले पार्ट्स में बताया आपको कि साउथ पोल और नॉर्थ पोल जो है वो रास्ता है इनर अर्थ में एंटर करने के लिए। ओके, then यहाँ पे मैंने जैसे लिखा है lake Titicaca, Andes mountain, Mount Everest, okay, Mount Black and Great Pyramid, ये सारे रास्ते हैं जिनसे आप एंटर कर सकते हैं। यहाँ वॉल्केनो है, ओके, इस एरिया में। यहाँ पे माउंटेन्स बने हुए हैं, यहाँ पे ओशियंस हैं, यहाँ centre of gravity four, four four hundred miles नीचे आते हैं, यहाँ भी ओशियंस हैं। यहाँ पे डीरो केव्स है विद स्टोलन सॉसेस, सो यहाँ पे किंग सोलोमन माइल्स हैं। सो आगे जाके जब हम अटलांटियन कॉन्स्पिरेसी को डिस्कस करेंगे तब हम जानेंगे ये किंग सोलोमन टेम्पल्स जो थे वो आगे उन्होंने बनाए थे। सो हर एक जो उन्होंने कंस्ट्रक्शन किया है, चाहे गार्जियन रेसेस ने कंस्ट्रक्शन किया हो या फिर डार्क फोर्सेस ने अपना कंस्ट्रक्शन किया हो, पोर्टल्स बनाए हों या फिर स्टारगेट्स बनाए हों या मोनूमेंट्स बनाए हों, जैसे कि बिल्डिंग स्ट्रक्चर्स, पिरामिड्स, टेम्पल्स, ये सब कुछ उसी हिसाब से बनाए थे, उन्हीं पॉइंट्स पे बनाए गए थे जो डायरेक्टली कनेक्ट कर रहे थे इनर अर्थ पे। ओके, ऐसा नहीं था कि कहीं पे भी बना दिए थे। सो ये आप जैसे कि देख रहे हैं यहाँ पे Pyramids of Giza लिखा हुआ है मैंने। ओके, ये डायरेक्ट कनेक्ट कर रहा है इनर अर्थ में। ओके, यहाँ से इनर अर्थ में कनेक्ट कर रहा है। ओके, सो इस साइड में हमारा यहाँ पे ब्राज़ील है, इगासू फॉल्स है। ओके, सो यहाँ पे ये पूरा एक आ, मैंने ट्राई किया है कि आपको मैं ऐसे समझा सकूं। और इस यहाँ जो है बीच में ये पूरा ऐसे खाली नहीं है, यहाँ पे ये पूरे ऐसे बने हुए हैं। यहाँ पे बसल्ट है, बीच में ग्रेनाइट्स हैं। ओके, यहाँ पे भी ग्रेनाइट है और यहाँ पे एक स्मॉल एंट्रेंस है, यहाँ आइस है उस। ओके, यहाँ पर एक रेनबो सिटी है।
यहाँ पे बीच में ये जो आप है ये प्लास्टिक बेसल्ट है, लेकिन ये जो इतना मैंने शेड किया हुआ है ये पूरा इनर अर्थ का सिविलाइजेशन है। सो, चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो और अब हम जानते हैं कि कैसे पिरामिड्स बनाए गए और पिरामिड्स को क्यों बनाया गया था। ओके, जैसे कि हम अभी जानते हैं कि पिरामिड्स को जो है एक तरीके से डेड बॉडीज़ को सो, जैसे कि हम जानते हैं कि पिरामिड्स को हमें ऐसा बताया गया कि पिरामिड्स को डेड बॉडीज़ को अंदर दबाने के लिए यूज़ किया जाता है। ओके बेसिकली एज अ शमशान घाट यूज़ किया जाता है। ओके शमशान घाट में हम बॉडीज़ को जाके जलाते हैं लेकिन ये लोग बॉडीज़ को बॉक्स में रख के अंदर रख देते हैं। इसके अंदर एक तरीके से बोरियर टोम बोला जाता है उसकी तरह यूज़ किया जाता है पिरामिड्स को। लेकिन पिरामिड्स उसके लिए नहीं बनाए गए थे। ओके डेड बॉडीज़ को प्रिजर्व करने के लिए या संभाल के रखने के लिए स्टोर करने के लिए नहीं बनाए गए थे ओके और ये पिरामिड्स कैसे बन गए रातों रात? ऐसा स्ट्रक्चर आज भी हमार हमारी टेक्नोलॉजीज में हमारी आज की सिविलाइजेशन में कोई भी नहीं बना सकता। तो ये कैसे बना दिए गए थे इतने बड़े बड़े पिरामिड्स? आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो। सो, जैसा कि मैंने आपको बताया कि रीलोकेशन कर दिया गया था यानी कि वो पोर्टल जो कनेक्ट कर रहा था वो रास्ता जो कनेक्ट कर रहा था आर्क ऑफ द कवनेंट से इनर अर्थ से ओके एक पोर्टल बनाया गया था एक रास्ता बनाया गया था जिससे कि आप अंदर जा सकते हैं इनर अर्थ में आप आर्क ऑफ द कवनेंट तक जा सकते हैं ठीक है। सो वो लोकेशन चेंज कर दी गई थी इजिप्ट में okay so ark of the covenant में जो पोर्टल पैसेज जा रहा था उसका रीलोकेशन हुआ था 51,750 इयर्स अगो यानी पहले। सो इजिप्शियन कल्चर्स प्रॉस्पर करने लग गए और इजिप्ट बन गया centre hub for Anu Melchizedeks Hebrew Seres Egyptians because ये सब जो हैं वो गार्जियंस बन गए आर्क ऑफ द कवनेंट के ठीक है। जैसे मैंने ये सब कुछ आपको पिछले पार्ट में बताया ओके सो पहले प्राइमरी मेंबर पहले प्राइमरी गार्जियंस जो थे वो Hebrews and Seres Egyptian guardians थे okay ark of the covenant के। लेकिन लेमोरिया डिस्ट्रॉय होने के बाद Anu Melchizedek Hebrew and Seres Egyptians जो थे वो गार्जियंस बन गए आर्क ऑफ द कवनेंट के। इधर कल अटलांटियन कल्चर भी प्रॉस्पर करने लगा because जो जनरेटर क्रिस्टल्स थे उनको वापस से चार्ज किया गया मल्टी डायमेंशनल फ्रीक्वेंसी से using ark of the covenant Egypt में। ओके, इस पीरियड में रीबिल्डिंग का टाइम था, ये वो पीरियड था जब रीबिल्डिंग का टाइम चल रहा था, एक्सपेंशन का टाइम चल रहा था। ओके सो टेम्पलर अनु जो थे, जो अटलांटिस के थे, उन्होंने इन्फ्लुएंस करना शुरू किया अटलांटियन प्रीस्ट क्राफ्ट को। टेम्पलर अनु, जैसे मैंने आपको बताया कि जब भी आप ये टेम्पलर अनु नाम सुने, ये वो अनु मेल्चिसडिक्स हैं जिनकी जेनेटिक लाइंस जो हैं कंटेमिनेट हो गई हैं, ख़राब हो गई हैं टेम्पलर सील्स से, because इन्होंने इंटरब्रीड किया था अनुनाकी रेजिस्टेंस ग्रुप के साथ। सो ये जो थे टेम्पलर अनु, ये अटलांटिस में अपना आ, कहते हैं ना, अपना इन्फ्लुएंस बढ़ा रहे थे और वहाँ के जो अटलांटियन प्रीस्ट क्राफ्ट हैं उनको करप्ट करना इन्होंने शुरू कर दिया।
जो अनुनाकी थे सीरियन काउंसिल के, उन्होंने ये सब कुछ देख करके पिटिशन साइन किया inter dimensional association of free worlds, जिसको आई ए एफ डब्ल्यू बोलते हैं, और उन्होंने उनसे परमिशन मांगी कि आप प्लीज़ अर्थ पे आके एक स्ट्रेंथ दिखाइए, आप कुछ कीजिए इस मैटर में, because यहाँ पे ये अटलांटन सिविलाइजेशन में करप्शन इनका करना शुरू हो गया है, ये अटलांटन प्रीस्ट क्राफ्ट को बहुत ज़्यादा करप्ट कर रहे हैं, ठीक है। सो आप यहाँ पर आकर के कुछ ऐसा कीजिए ताकि ये लोग रुक जाएं, ये ना करें, स्ट्रेंथ दीजिए, आप हमारे साथ खड़े होइए, हिम्मत दीजिए हमारे साथ में आकर के। सो परमिशन ग्रांट हुई उनको, और जो सीरियन आर्किटेरियन कोलेशन है जो इंटरप्लानिटरी डिफेंस के लिए है, उनको भी बुलाया गया असिस्ट करने के लिए, हेल्प करने के लिए। प्राइमरी टारगेट जो अनुनाकी रेजिस्टेंस का था, मैनिपुलेशन करने का जो एरिया था, वो, वो एरिया था जिसमें ark of the covenant locate करता है। सो इजिप्ट बन गया फोकस सीरियन काउंसिल एक्टिविटी का, because जो पोर्टल था पहले वो अटलांटन में था, ओके, बाद में वो इजिप्ट में शिफ्ट हो गया। सो जब इजिप्ट में शिफ्ट हो गया, सो अनुनाकी रेजिस्टेंस ग्रुप जो थे उनका जो प्राइमरी एरिया था जहाँ पे उनको मैनिपुलेशन करना था, जहाँ उनको करप्शन करना था, वो हमेशा वो एरिया रहा जहाँ पे आर्क ऑफ द कवेनेंट का पोर्टल बना हुआ है। ओके, एक पोर्टल बनाया हुआ है जिससे कि आप आर्क ऑफ द कवेनेंट में कनेक्ट कर सकते हो। सो, इधर जब उनको बुलाया गया, जैसे मैंने आपको बताया, उनको प्रोटेक्टिव मिशन के लिए बुलाया गया, Sirian Arcturian coalition for interplanetary defence, उनको भी बुलाया गया असिस्ट करने के लिए, हेल्प करने के लिए कि वो भी हेल्प करें इस प्रोटेक्शन मिशन में, हम प्रोटेक्शन दी जाए उनकी साइड से। सो, एक तरीके से उन्होंने एक आइडिया निकाला। ओके, उन्होंने ये किया कि पहले उन्होंने अनुनाकी जो सीरियन काउंसिल में लीडरशिप रोल पे थे, जो पॉजिटिव अनुनाकीज थे, उन्होंने उनको प्लैनेट मार्स पे भेज दिया गया। ओके, मार्स पे भेज दिया और एक ऑब्जर्वेशन आउटपोस्ट को रिक्रिएट किया गया ताकि जो अनुनाकी रेजिस्टेंस ग्रुप है वो उनका ध्यान वहाँ से हट जाए। ओके, अटलांटन से और इजिप्ट कल्चर से, बेसिकली अर्थ से उनका ध्यान हट के मार्स पे चला जाए कि यहाँ पे क्या हो रहा है, ये ऑब्जर्वेशन आउटपोस्ट कंस्ट्रक्ट क्यों हो रहा है, वहाँ पे रिक्रिएशन क्यों हो रहा है, ओके, यहाँ पे क्यों हो रहा है, ताकि वो उनका ध्यान भटका सकें। ओके, जो अनुनाकी रेजिस्टेंस ग्रुप थे इजिप्ट में, वो बहुत ज़्यादा खतरा, डेंजर प्रोवाइड कर, मतलब उन वो बहुत बड़ा खतरा थे सिक्योरिटी के लिए, basically ark of the covenant के लिए। सो पिरामिड स्ट्रक्चर बनाए गए बेसिकली। ओके, जो सीरियन काउंसिल्स हैं उनको इंस्ट्रक्शन मिली कि आप जो हैं अब यहाँ पे डायरेक्टली आएँ और डायरेक्ट पावर दिखाएं इजिप्ट में और अटलांटिस में, because ये रुक नहीं रहे हैं, इनका जो अनु, अनुनाकी रेजिस्टेंस ग्रुप है ये दिन पे दिन खतरा बनते जा रहे हैं, ये करप्शन करते जा रहे हैं। ओके, सो आप जो हैं यहाँ पे आए, सीरियन काउंसिल को बोला गया कि आपको, आपको यहाँ आना होगा और आपको पावर, अपनी खुद की पावर दिखानी होगी। बेसिकली उनको एक तरीके से ये बताना होगा कि यहाँ पे खतरा मत करो, यहाँ पे हम आपके साथ में हैं।
सो 48,500 ईयर्स पहले की बात है ये। सो, अनुनाकी जो सीरियन काउंसिल्स के थे वो बार बार यहाँ इन सिविलाइजेशंस में विजिटेशन करने लग गए और लॉ ऑफ वन को और दूसरी बहुत सारे जो टेम्पलर अनुज वहाँ पे थे जो इजिप्ट में थे उनको वहाँ से निकाल के वापस अटलांटिस भेज दिया गया। ओके, क्योंकि वहाँ पे वो कम खतरा थे, ark of the covenant portal बचा हुआ था बेसिकली। सो सीरियन काउंसिल जो है बार बार विजिट कर रहे थे इजिप्ट सिविलाइजेशन में, और जो इजिप्ट सिविलाइजेशन में टेम्पलर अनु थे उनको अटलांटिस वापस भेज दिया गया, उन्हें इजिप्ट में एंटर करने नहीं दिया गया। ओके, इसके बाद, इसके बाद जो है इजिप्ट में बहुत सारी दूसरी लोकेशंस पे और पोर्टल्स बनाए गए, ओके, इनर अर्थ के, जो कि फोर्टिफाइड किए गए as Sirian council Anunnaki basis. Basically fortified का मतलब होता है एक डिफेंसिव वॉल, एक सिक्योरिटी वॉल बनाई गई, एक बहुत सारे एक सिक्योरिटी वॉल बनाई गई जो सीरियन काउंसिल ने बनाई, और वो सिक्योरिटी वॉल जो थी वो बेसिकली बेसिस थे ऑपरेशन के अर्थ सरफेस पे, जो डायरेक्टली उस पोर्टल के ऊपर बने थे, यानी ऊपर से तो देख के तो वो पोर्टल दिख रहे थे लेकिन वो सिक्योरिटी बेसिस थे। उसमें से एक था पिरामिड्स। पिरामिड स्ट्रक्चर जो था वो ट्रेडमार्क था अनुनाकी आर्किटेक्चर का और साइंटिफिक अचीवमेंट्स का, और बहुत सारे छोटे छोटे सेवरल पिरामिड स्ट्रक्चर्स बनाए गए उन पोर्टल पैसेजेस के ऊपर थ्रू आउट द इजिप्ट, यानी पूरे इजिप्ट में उन पोर्टल जहाँ जहाँ वो पोर्टल्स थे उनके ऊपर पिरामिड्स बना दिए गए। Okay, so greatest operation bases थे जो कंस्ट्रक्ट किए गए मेन इजिप्शियन पोर्टल पे, जो ओपन हो रहे थे इनर अर्थ पे। जैसे कि मैंने आपको बताया कि पिरामिड्स के नीचे जो हैं वो पोर्टल बने हुए हैं जो डायरेक्टली इनर अर्थ में जाके खुलते हैं, जहाँ से आप ark of the covenant portal को एक्सेस कर सकते हो। उसी टाइम पे एक और मैसिव स्ट्रक्चर जो है वो उसका कंस्ट्रक्शन हुआ जो कि नियरली पोर्टल था आर्क ऑफ द कवेनेंट के पास। सो जो पहला फर्स्ट मोन्यूमेंट क्रिएट किया गया वो था ओरिजिनल फिनिक्स। ये बिल्डिंग जो थी वो कवर्ड, कवर्ड थी पोर्टल पे, यानी ये जो बिल्डिंग बनाई गई इसके नीचे जो था इसको कवर किया गया था, यानी नीचे एक पोर्टल था उसको कवर करने के लिए फिनिक्स बना दिया गया ऊपर, जो कि कनेक्ट कर रहा था, ये पोर्टल जो था वो कनेक्ट कर रहा था इनर अर्थ से और लिंक कर रहा था directly into the portal passage जो जाके खुलता था आर्क ऑफ द कवेनेंट पे। स्फिनिक्स को जो डिज़ाइन किया गया था वो डिज़ाइन किया गया था अनुनाकी हेरिटेज के हिसाब से, because जो अनुनाकी का हेड है, जो वॉरियर है अनुनाकी वॉरियर, उसका हेड रखा गया स्फिनिक्स पे और उसकी बॉडी जो है वो लॉयन जैसा उसका स्क्रप्चर्स बनाया गया। अगर आप पिरामिड, अ, फिनिक्स को देखें, सॉरी, सो फिनिक्स का जो आप डिज़ाइन है वो देखेंगे कि पीछे से जो उनकी बॉडी है वो पूरी लॉयन जैसी है और आगे जो हेड है वो अनुनाकी का वॉरियर, अनुनाकी वॉरियर का हेड है। ओके, सो जो लॉयन बॉडी है फिनिक्स की वो एक सिंबॉलिक ट्रिब्यूट था उनकी रेस को, जो सी, अ, जो पॉजिटिव अनुनाकीज थे उन्होंने ट्रिब्यूट पे किया था, उन्होंने ट्रिब्यूट दिया था जो उनकी रेसेस थी जो कि, अ, जिनका नाम है लियोनीस। ओके, जो कि जिन्होंने बहुत जो कि बहुत बड़ा जिन्होंने रोल प्ले किया था, अर्ली फाउंडेशंस रखी थी बेसिकली अनुनाकी हेरिटेज की। सो बेसिकली जो पहला फर्स्ट मोन्यूमेंट क्रिएट किया गया जो ओरिजिनल फिनिक्स था, और फिनिक्स जो था वो डिज़ाइन किया गया था अनुनाकी हेरिटेज को, जिसमें हेड जो था, जो सर था वो अनुनाकी वॉरियर का रखा गया था, प्लेस किया गया था, और जो बॉडी थी वो लॉयन लाइक एक शेर जैसे स्क्रप्चर बनाया गया था। जो लॉयन बॉडी थी फिनिक्स की वो एक सिंबॉलिक ट्रिब्यूट था उस रेस ऑफ बींग्स को, यानी उन रेसेस को जो डेंसिटी यूनिवर्स टू में रहती हैं, यानी डायमेंशन फोर फाइव सिक्स में रहती हैं, जिनका नाम है लियोनीज। लियोनीज जो थे वो, वो, अ, रेसेस थी जिन्होंने बेसिकली फाउंडेशंस रखी थी अनुनाकी कल्चर्स की, अर्ली फाउंडेशंस उन्होंने ही रखी थी। सो बेसिकली जो लियोनीज बींग्स हैं डेंसिटी यूनिवर्स टू के, वो बड़े ही लंबे large upright fur cover felines advanced intelligent races हैं, और अनुनाकी जो हैं वो उनको, उनके लिए वो भगवान हैं, ठीक है, उनके वो एंसेस्टर्स हैं, उनके लिए वो एक भगवान है basically. Okay, so early civilisations because उन्होंने ही रखी थी। सो अनुनाकी जो सीरियन काउंसिल के थे, जो पॉजिटिव अनुनाकीज थे, उन्होंने इस फिनिक्स को बना के ये उनका जो फिनिक्स बनाने का इंटेंशन था वो इस स्क्रप्चर को बना करके, इस फिनिक्स को बना करके वो ये दिखाना चाहते थे अनुनाकी रेजिस्टेंस ग्रुप को कि जो उनके एंसेस्टर अलायंस हैं, जो लियोनी एंसेस्टर लाइंस हैं, वो उनके साथ में हैं, पॉजिटिव अनुनाकी के साथ में हैं। ओके, सो आप उनके पास जो है वो पावर है, उन, क्योंकि उनके, उन्हों, उन, उनके जो एंसेस्टर्स हैं वो उनके साथ में हैं। ओके, सो बेसिकली लियोनीज जो थे वो दोनों ही ग्रुप के एंसेस्टर्स थे, है ना। सो इसको हम ऐसे एग्जांपल से समझ सकते हैं कि जैसे अगर हमारे घर में हमारे दादाजी हैं, ओके, या दादी हैं, और वो जिनके साथ में उनको सपोर्ट कर रहे हैं, उन, ओके, तो वो ज़्यादा स्ट्रांग होते हैं, और जिनके साथ वो नहीं होते तो वो स्ट्रांग नहीं होते। सो बेसिकली जो इनको फिनिक्स बनाने का जो पूरा आइडिया था वो पॉजिटिव सीरियन अनुनाकी ने फिनिक्स बनाए, और उन्होंने बनाने का उनका इंटेंशन ये था, उनको अनुनाकी रेजिस्टेंस ग्रुप को ये दिखाना था कि आप ये समझ लो कि आप अकेले हो। अनुनाकी रेजिस्टेंस ग्रुप को ये दिखाना था कि अनुनाकी रेजिस्टेंस ग्रुप जो है वो अकेला है इस, इस कॉन्क्वेस्ट में, इस वॉर में, because जो ट्रू अनुनाकी हेरिटेज है, यानी जो ट्रू अनुनाकी एंसेस्टर लाइन है, वो उनके साथ में खड़ी है। अनुनाकी जो सीरियन काउंसिल्स के हैं, जो पॉजिटिव अनुनाकीज हैं सीरियन काउंसिल्स के, उनके साथ में वो खड़ी हुई हैं। सो, जो फिनिक्स था वो कंस्ट्रक्शन उसका हुआ और उसको बनाया गया to serve as a fortification for the inner earth, यानी इनर अर्थ के पोर्टल्स को, के ऊपर एक तरीके का सिक्योरिटी वॉल बनाया गया, बनाया गया। जो फिनिक्स था एक तरीके का सिक्योरिटी वॉल थी, एक डिफेंसिव वॉल थी जो कि पोर्टल्स को कवर कर रही थी। ओके, यानी कि समझिए अब यहाँ पे पोर्टल्स हैं, पोर्टल्स के ऊपर उन्होंने फिनिक्स बना दिया। सो एक तरीके की वो एक वॉल बना दी उन्होंने, सिक्योरिटी वॉल, ताकि उन पोर्टल्स को वो प्रोटेक्ट कर सके, ठीक है। और उन्होंने इन फिनिक्स को कंस्ट्रक्ट किया था इसलिए भी ताकि हम वो एक तरीके से सेफ हाउस यूज़ करते थे और वो लाइब्रेरी की तरह यूज़ किया जाता था जहाँ पे वो स्टोरेज करते थे, यानी स्टोर करते थे अपने सेक्रेड रिकॉर्ड्स और टेक्स्ट बुक्स। ओके, ये फिनिक्स जो है वो ऑल्सो यूज़ किया जाता था with the purpose of great energy transmitting machines, यानी कि जो एनर्जी ट्रांसमिट की जाती हैं उन मशीन्स को यूज़ किया जाता था फिनिक्स के अंदर, जो कि चार्ज होती थी हाई फ्रीक्वेंसीज के साथ, यानी अल्ट्रा हाई फ्रीक्वेंसीज के साथ, जो कि फिफ्थ डायमेंशनल फ्रीक्वेंसी है जो वो निकालते थे आर्क ऑफ द कवनेंट से। ओके, प्लस छोटे छोटे आंक्स बनाए गए जिनको इन्फ्यूज़ किया गया एनर्जी से एकदम सिमिलर वे के अंदर जैसे। ओके, सो जो बड़ी मशीन्स थी वो बनी आर्क ऑफ द कवनेंट, और जो ट्रू आइडेंटिटी थी आर्क ऑफ द कवनेंट की, जो कि आर्क ऑफ द कवनेंट एक पोर्टल ब्रिज है, वो धीरे धीरे आगे जा कर के सभी तरीके से उसकी जो इंफॉर्मेशन है वो लॉस्ट हो गई। यानी कि उस टाइम फ्रेम पे सभी को पता था कि आर्क ऑफ द कवनेंट एक पोर्टल ब्रिज है। ओके, एक तरीके का ब्रिज है, एक पोर्टल है जिससे कि आप जो है अपने आप को असेंड कर सकते हैं प्लैनेट तारा में। लेकिन जो है जैसे जैसे टाइम आगे बढ़ा उसकी जो इंफॉर्मेशन है वो खो गई, और जो बड़ी मशीन्स थी वो बन गई आर्क ऑफ द कवनेंट, और जो ट्रू आइडेंटिटी थी आर्क ऑफ द कवनेंट की वो खो गई। सो, दोनों ही बड़े और छोटे जो टूल्स थे उनको डिज़ाइन किया गया था in the shape of ankh. Okay, ये आंख्स जो हैं हमने बहुत ज़्यादा देखा है, अगर आप गूगल पे भी डालेंगे इजिप्ट सिविलाइजेशन में बहुत ज़्यादा देखा है, आंक्स को देखा जाता है, वो सभी जो हैं वो आंक्स को हाथ में पकड़ के रखते हैं। सो ये आंक्स क्या थे? सो आंक्स बेसिकली कैसे टूल्स थे जो कि प्रोवाइड करते थे पावर, जिससे कि वो ग्रेविटेशनल पुल को रिवर्स कर देते थे और जिससे वो डायरेक्टली अफेक्ट करते थे पार्टिकल मेकअप और मॉर्फोजेनेटिक फील्ड अर्थ की मैटर सब्सटेंस, यानी ग्रेविटेशनल पुल को ही वो ख़त्म कर देते थे प्लैनेट अर्थ की आंक्स को यूज़ करके। Ankhs basically major construction tools use किए जाते थे, यानी वो आंक्स को आंक्स को यूज़ करके कंस्ट्रक्शन करते थे, वो एक कंस्ट्रक्शन टूल्स की तरह यूज़ करते थे, बिल्डिंग्स बनाते थे उनसे, और उसको जो है हीलिंग टूल्स को भी की तरह भी यूज़ किया जाता था, वेदर मॉड्यूलेटर्स की तरह यूज़ किया जाता था और इंटर डायमेंशनल ट्रांजिट डिवाइसेस की तरह यूज़ किया जाता था। तो बेसिकली आंक्स के अंदर वो एनर्जी को स्टोर कर लेते थे क्रिस्टल पावर जनरेटर्स से, जैसे कि मैंने अपने पिछले पार्ट्स में बताया। डायमेंशन टू अर्थ कोर के अंदर से वो एनर्जी को ड्रॉ करते थे, निकालते थे, पुल करते थे और उनको वो क्रिस्टल जनरेटर पावर्स के अंदर स्टोर करते थे। आंक्स के अंदर उन एनर्जीज को वो एक स्टोर करके रख लेते थे। ओके।
फिर उस एनर्जी से वो कंस्ट्रक्शन करते थे, वो हीलिंग करते थे चक्रास की और इंटरडायमेंशनल ट्रांजिट डिवाइस की तरह वो यूज़ कर सक, कर पाते थे। जो ओरिजिनल फिनिक्स था, वो एक तरीके का प्रोटेक्टिव फोर्ट्रेस था जिसमें डिवाइसेस जो थी वो स्टोर करके भी रखी जाती थी। ये सारी डिवाइसेस जो थी, जो इतनी हाई फ्रिक्वेंसी एनर्जी से चार्ज की जाती थी, इन सभी को स्टोर करने के लिए, इनको सभी को प्रोटेक्ट करने के लिए इनको ओरिजिनल फिनिक्स के अंदर छुपा के रखा जाता था, स्टोर करके रखा जाता था, ताकि ये जो टेम्पलर अनु हैं उनके हाथों से दूर रह सकें। Because जो टेम्पलर अनु थे उनको जो है इन फिनिक्स में और पिरामिड्स में आने की मनाही थी, वो एंटर नहीं कर सकते थे। प्लस वो इजिप्ट में भी नहीं आ सकते थे, उनके ऊपर बैन लगाया गया था। सो, दूसरा सेकंड कंस्ट्रक्शन किया गया सीरियन काउंसिल अनुनाकी ने, यानी कि जो पॉजिटिव अनुनाकीज थे उन्होंने एक और बहुत बड़ा मेजर कंस्ट्रक्शन किया जो कि था एक मैसिव पिरामिड सेंटर, जो कि सेंटर में डायरेक्टली वो सेंटर में था जहाँ पे पोर्टल ओपन होता है आर्क ऑफ the covenant पे, उसके ऊपर यानी कि जहाँ पे पोर्टल ओपन होता है बिल्कुल उसके ऊपर जो है एक बहुत बड़ा पिरामिड बनाया गया और उस पिरामिड का नाम था, ओरिजिनली उस पिरामिड का जो नाम था वो था चियोप्स पिरामिड्स, जो ग्रेट Pyramids of Giza के नाम से हम अभी सभी जानते हैं। ओके, जो चियोप्स पिरा, पिरामिड है वो पिरामिड जो है उसका डिज़ाइन जो है उसका कंस्ट्रक्शन जो है वो इस तरीके से किया गया था कि अगर आप उसके नीचे देखेंगे तो एकदम सेंटर में बनाया गया था, वहीं उसके नीचे ही पोर्टल है जो ओपन होता है डायरेक्टली इनर अर्थ में। सो, इस पिरामिड को ओरिजिनली कंस्ट्रक्ट किया गया था ड्यूरिंग उसी टाइम पीरियड जब फिनिक्स को बनाया गया था और इसको हम आज के टाइम पे जानते हैं the great pyramid of Giza, the Cheops pyramid. Primary purpose जो था ग्रेट पिरामिड ऑफ Giza को बनाने का, कंस्ट्रक्ट करने का, वो ये था कि वो फोर्टिफाई कर रहे थे, यानी सिक्योर कर रहे थे, एक तरीके की सिक्योरिटी वॉल थी, वो प्रोटेक्ट कर रहे थे पोर्टल्स को जो आर्क ऑफ the covenant में जाके कनेक्ट करते हैं। और, और दूसरा रीज़न था उनको कंस्ट्रक्शन करने का कि वो सर्व कर रहे थे एक तरीके से इंटर डायमेंशनल ट्रांसपोर्टेशन सेंटर, यानी कि अगर आप वहाँ पे चले गए तो आप कहीं भी दूसरी जगह पे टेलीपोर्ट हो सकते हैं। सो, जो ग्रेट Pyramids of Giza हैं वो इंटर डायमेंशनल टेलीपोर्टेशन सेंटर था, वहाँ से आप कहीं भी टेलीपोर्ट हो सकते थे। सो, जो ओरिजिनल पर्पस था डिज़ाइन, ओरिजिनल पर्पस था पिरामिड्स को डिज़ाइन करने का वो यही था। ओके, और जो ओरिजिनल पिरामिड को डिज़ाइन किया गया था उसको इस तरीके से डिज़ाइन किया गया था कि वो एक तरीके का हार्मोनिक रेजोनेंस चैम्बर था जिससे कि मल्टी डायमेंशनल फ्रीक्वेंसी बैंड्स को इकट्ठा करके अंदर से निकाला जा सके from planetary core of Sirius B, यानी साइरस बी जो स्टार सिस्टम है वहाँ के उनका जो प्लानिटरी कोर है वहाँ से वो एनर्जी निकालते थे, यानी मल्टी डायमेंशनल फ्रीक्वेंसीज को वो निकाल के लेके आते थे यूजिंग आंख। वो आंख को इस तरीके से पोजिशन में रखते थे कि वो डायरेक्टली जो है साइरस बी स्टार सिस्टम जो है वहाँ के कोर के में से वो एनर्जी निकाल के आते, निकाल के लेके आते थे, ठीक है, आंक्स के अंदर, और उनको जो है, अम, ओके, उनको लेके आते थे वहाँ से ultra ultra high frequency energy को लेके आते थे फोकस में with the capstone of the pyramids. फिर उसको प्रोजेक्ट करते थे नीचे, ओके, और उसको प्रोजेक्ट करते थे नीचे फिर the structure of second dimensional frequency bands. Okay, उस पिरामिड बेसिकली क्या करते थे वो कि वो आंक्स को यूज़ करके जो साइरस बी स्टार सिस्टम है जो वहाँ पे उनका कोर है, ठीक है, हर एक प्लैनेट का अपना एक कोर है, ठीक है, सो अर्थ का कोर जो है डायमेंशन टू है, ओके, ऐसी साइरस स्टार सिस्टम का जो कोर है वहाँ से वो एनर्जीज को पुल करके लेके आते थे, ठीक है, वो वहाँ से एनर्जी को खींचते थे जो कि एक मल्टी डायमेंशनल फ्रिक्वेंसी है आंक्स को यूज़ करके, ओके, आंक्स को यूज़ करते थे और वो उस फ्रिक्वेंसी को लेकर के आते थे। और वहाँ पे कैपस्टोन लगा हुआ था, पिरामिड के ऊपर एक कैपस्टोन लगा हुआ है जो एक कैपस्टोन अभी मिसिंग है, ठीक है, अगर आप इस समय इसको गूगल पे आप देखेंगे तो आपको ये चीज़ मिल जाएगी। ओके, सो क्रिस्टलाइन कैपस्टोन लगा हुआ था, उस क्रिस्टलाइन कैपस्टोन के अंदर सबसे पहले वो फ्रिक्वेंसी आती थी, ओके, और उस फ्रिक्वेंसी से वो आंख में उसको स्टोर करते थे, यानी सारे स्टार सिस्टम से वो फ्रिक्वेंसी आती थी, वो वहाँ से निकालते थे उनके कोर में से, और उसके बाद पिरामिड का जो क्रिस्टलाइन कैपस्टोन है उस क्रिस्टलाइन कैपस्टोन में वो एनर्जी आती थी और वहाँ से वो आंक्स के अंदर अपने स्टोर कर लेते थे। ओके, सो इन पावर को आंक्स के एक तरीके से बहुत सारी अल्ट्रा हाई फ्रिक्वेंसी एनर्जी को वो खींच पाते थे, लेके आ पाते थे फोकस में, ताकि वो कैपस्टोन को यूज़ कर सकें पिरामिड्स को, और फिर वो प्रोजेक्ट करते थे नीचे। यानी कि अगर एक बार उनके जो कैपस्टोन लगा हुआ था पिरामिड के ऊपर, वहाँ पे जब एनर्जी आ जाती थी तब वो उस एनर्जी को वो नीचे भेजते थे डायमेंशन टू में, ओके, अर्थ के डायमेंशन टू में भेजते थे, वहाँ की फ्रिक्वेंसीज में भेजते थे पिरामिड्स के थ्रू, ठीक है। पिरामिड्स और आर्क ऑफ द कवेनेंट को ऐसे सिचुएट किया गया था, ठीक है, यानी उनको ऐसे कंस्ट्रक्ट किया गया था जहाँ पे अर्थ की सेंटर पॉइंट है, यानी जहाँ अर्थ का फोर्थ चक्रा है। जैसे मैंने आपको पिछले पार्ट्स में बताया कि जैसे हमारे सात चक्र हैं वैसे अर्थ के भी सात चक्र हैं, मेन सेवन चक्रस हैं। सो अर्थ का जो फोर्थ चक्र है यानी कि हार्ट चक्र, वो वहाँ पे सेंटर करता है। ग्रेट Pyramids of Giza जहाँ पे बना हुआ है वहाँ पे अर्थ का ज्योग्राफिकल फोर्थ वोर्टेक्स बोल लीजिए या फोर्थ चक्रा बोल लीजिए, वहाँ पे हार्ट चक्रा है। सो, उस हार्ट चक्रा के हिसाब से उन्होंने पूरी कंस्ट्रक्शन की गई थी। ओके, सो एक तरीके का एक हार्मोनिक रेजोनेंस चैम्बर बनाया गया था जहाँ से वो एक इंटर डायमेंशनल चक्रा को यूज करके डायमेंशन टू ओवरटोन्स जो थी डायमें डेंसिटी यूनिवर्स वन की, वो जो है कंबाइन कर देते थे with base tones of density universe four, okay, जो कि डायमेंशन डेंसिटी यूनिवर्स टू की है।
ओके सो वो इस तरीके से दोनों फ्रिक्वेंसीज को मिला दिया करते थे। इससे क्या होता था, इससे एक इंटर डायमेंशनल रेजोनेंट टोन बनता था, जो जिसकी वजह से जो विजिटिंग क्राफ्ट्स थे साइरस स्टार सिस्टम जो है हमारा साइरस बी और दूसरे स्टार सिस्टम्स वो एंटर कर सकते थे, यानी कि वो टेलीपोर्ट कर लेते थे, टाइम ट्रेवल कर लेते थे। ओके सो टाइम ट्रेवलिंग के लिए वो बेसिकली यूज़ करते थे इसको, इसीलिए वो टेलीपोर्टेशन सेंटर था। Okay so great pyramid of Giza को बनाया गया था, क्रिएट किया गया था ताकि वो इमीडिएट इंटरवेंशन कर सकें सीरियन काउंसिल्स अगर अनुनाकी रेजिस्टेंस ग्रुप जो है वो पोर्टल्स पे या कहीं भी कुछ भी अटैक कर देता है इन केस, तो वो तुरंत आ सके, इंटरवीन कर सकें, खुद को टेलीपोर्ट कर दें फटाफट से और वो यहाँ पे आ जाएं फटाफट से। ओके सो सीरियन काउंसिल और गैलेक्टिक फेडरेशन ये दोनों फटाफट पहुंच सकें। एक बात यहाँ जानने की बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ओके, because जो गैलेक्टिक फेडरेशन है वो काफ़ी टाइम तक हमारे साथ में ही काम कर रहे थे, वो गार्जियन रेसेस थी, ओके, वो हमारे साथ काम कर रहे थे, लेकिन 1992 सीरियन पैलेडिन अग्रीमेंट के बाद वो फ़िलहाल हमारे साथ में नहीं हैं। ओके, वो डार्क फॉलन एंजलिक्स के साथ में हैं। तो अ, अगर आप जितने भी चैनल्स देख रहे हैं जहाँ पे वो चैनलिंग कर रहे हैं कि मैं गैलेक्टिक फेडरेशन से बात कर रहा हूँ या कमांडर एस्टर बात कर रहा हूँ या आर्केंजल माइकल मैट्रिक्स से बात कर रहा हूँ या आर्केंजल मेटाट्रॉन से बात कर रहा हूँ, ओके, सो इन सब से थोड़ा बच के रहिए because ये सारे ही की ही सारे अनुनाकी ग्रुप्स हैं। ओके, ये डार्क फॉलन एंजेलिक्स हैं जो कि चैनलिंग कर रहे हैं, वो हम आगे जब अटलांटियन कॉन्स्पिरेसी करेंगे उसके बारे में जानेंगे तब आपको समझ में आएगा कि मैं क्या बात कर रही हूँ, because वहाँ से बहुत अच्छे से आपको क्लियर हो पाएगा। लेकिन जिस समय ये पिरामिड बनाए गए थे उस समय गैलेक्टिक फेडरेशंस जो थी वो एमरल्ड कवेनेंट में एंटर कर, मतलब एमरल्ड कवेनेंट में थी। ओके, वो उस समय लाइट को फॉलो कर रही थी, वो उस समय बेसिकली पॉजिटिव थी, वो पॉजिटिवली लाइट को फॉलो कर रही थी। ओके, फॉलन नहीं थी, लेकिन इस समय वो सभी फॉलन हैं। ओके, सो अभी इस समय हमारा वो कैपस्टोन जो है वो बेसिकली मिसिंग है। वो कैपस्टोन इसीलिए मिसिंग है because अगर वहाँ पे कैपस्टोन लगा दिया गया तो वहाँ से एनर्जी जो है स्टोर हो सकती है और नीचे भेजी जा सकती है डायमेंशन टू में, अर्थ कोर में। सो ग्रेट पिरामिड को बनाया गया था, यूज़ किया जा रहा था एक तरीके से एक active interstellar teleportation station. Okay, so अब आप समझ सकते हैं उस समय की जो सिविलाइजेशन थी वो कितनी एडवांस थी, बेसिकली उनको कितना नॉलेज था एनर्जी का, उनको कितना पता था कि फ्रिक्वेंसीज किस तरीके से काम करती हैं, पोर्टल्स कहाँ पे हैं, डायमेंशंस में कैसे आप ट्रेवल कर सकते हो, टेलीपोर्ट कैसे कर सकते हो, टाइम ट्रेवलिंग कैसे कर सकते हो। सो इस टाइम पे वो हमारे पास में नहीं है और उसके पीछे रीज़न है।
ओके, सो हम जानेंगे कि ऐसा क्या हुआ कि हमारी सिविलाइजेशन जो इतनी एडवांस थी वो अब उतनी एडवांस नहीं है और हमें इन सब फ्रिक्वे इन सब टेक्नोलॉजीज़ का, फ्रिक्वेंसीज़ का, नॉलेज का, इंफॉर्मेशन का हमें क्यों नहीं पता ये सब कुछ, वो हम अभी जानेंगे। ओके, सो जैसे कि मैंने आपको बताया कि पिरामिड्स को जो है एक तरीके से इंटरस्टेलर टेलीपोर्ट स्टेशन की तरह यूज़ किया जा रहा था, लेकिन ये बहुत बड़ा एक तरीके से अनुनाकी रेजिस्टेंस जो ग्रुप था वो कभी भी उस पर अटैक कर सकते हैं, वो कभी भी एक उस पर उसके लिए वो एक उनके लिए बहुत बड़ा एक डेंजर भी था। ग्रेट पिरामिड्स को कंस्ट्रक्ट करने के लिए उनकी सिक्योरिटी करना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट था, because Anunnaki resistance group कभी भी उस पर अटैक कर सकते थे, पिरामिड्स पर अटैक कर सकते थे, वो उनको कंट्रोल में ले सकते थे अपने। ओके, सो जो ग्रेट पिरामिड्स थे उनको यूज़ किया जाता था इंटरस्टेलर स्टेशंस की तरीके से। जब से उनको कंस्ट्रक्ट किया गया फ्रॉम 48,459 ईयर्स से लेके 30,000 ईयर्स अगो तक। सो 30,000 ईयर्स जो थे, 30,000 ईयर्स पहले तक इसको एक एक्टिव इंटरस्टेलर स्टेशन की तरह यूज़ किया जाता था। ओके, एक टेलीपोर्टेशन की तरह यूज़ किया जाता था, लेकिन उस समय पे एक एक्सप्लोजन हुआ अटलांटिस में, ओके, जिसकी वजह से अर्थ की जो टिल्ट है, एक्सिस पॉइंट है, वो शिफ्ट हो गई। ओके, पोल टिल्ट हुआ, अर्थ की ग्रिड्स हिली, जिसकी वजह से जो एक्सिस पॉइंट है वो हिल गया और जो पिरामिड्स की जो अलाइनमेंट उन्होंने कर रखी थी डायमेंशन फोर से, यानी कि डायमेंशन फोर चक्रा फोर से अर्थ का हार्ट चक्रा से, वो अपनी अलाइनमेंट से हिल गया। जब वो वहाँ से अलाइनमेंट से हिला तो उसका जो दूसरा अलाइनमेंट उन्होंने कर रखा था स्टार सिस्टम जो था, साइरस बी स्टार सिस्टम जो था, वहाँ उनके जो वोर्टेक्स सिस्टम्स हैं, जो उनके चक्रा सिस्टम से, वहाँ उन्होंने अलाइनमेंट कर रखी थी, वो अलाइनमेंट भी हिल गई। ओके, इस वजह से जो है जो ग्रेट Pyramids of Giza जो था वो प्रॉपर, अब आप समझ सकते हैं इसको जब कंस्ट्रक्ट किया गया था वो प्रॉपर चक्रा के हिसाब से जो है, जहाँ पे अर्थ के चक्रा सिस्टम से वोर्टेक्सेस हैं और जहाँ पे साइरस बी स्टार सिस्टम के वोर्टेक्स हैं, चक्रा सिस्टम्स हैं, उनके हिसाब से उनको कंस्ट्रक्ट किया गया था। लेकिन जब अटलांटिस में कुछ हुआ, एक्सप्लोजन हुआ, जो हम अभी आगे जानेंगे क्या हुआ। सो अटलांटिस में जब एक्सप्लोजन हुआ तब अर्थ की जो ग्रिड है वो हिल गई और जब वो हिली पोल शिफ्ट होने की वजह से एक्सिस हिल गए तो वो सारी जो उन्होंने अलाइनमेंट कर रखी थी वो सारी अलाइनमेंट हटती चली गई। ओके, अब इसकी वजह से जो साइरस बी स्टार सिस्टम्स थे या दूसरे ईटी विजिटेशंस थे जो और मतलब बहुत ज़्यादा उनको विजिट, वो विजिट करते थे, इजिप्ट में आना जाना उनका लगा रहता था, वो बहुत कम हो गया। Okay, so basically great pyramid of Giza को एक तरीके के असेंशन चैम्बर की तरह भी यूज़ किया जाता था, ओके, ट्रेनिंग स्कूल की तरह यूज़ किया जाता था, हीलिंग सेंटर की तरह यूज़ किया जाता था और अस्सी जेनेटिक असेंबलिंग यानी एक्सेलरेशन के लिए भी यूज़ किया जाता था, यानी कि आप जल्दी से जल्दी अपने डीएनए स्ट्रैंड्स को इकट्ठा कर लो, असेंबल कर लो, उसके लिए भी वो यूज़ किया जाता था। और वो एक तरीके का पैसेज था कि जहाँ से आप इनर अर्थ पोर्टल्स में जा सकते हो, जो कि स्फिनिक्स के बिल्कुल नीचे था। सो, जैसे कि मैंने आपको बताया कि पिरामिड्स में एंटर पिरामिड्स को हमेशा अंडर टाइट सिक्योरिटी रखा गया है ओके क्योंकि वो बहुत बड़ा एक तरीके का एक ऐसा मोन्यूमेंट था एक ऐसा स्ट्रक्चर था जो कि बहुत ज़्यादा इजी टारगेट था अनुनाकी रेजिस्टेंस ग्रुप के वो कभी भी उस पर अटैक कर सकते थे। सो, पिरामिड्स को हमेशा बहुत ज़्यादा हाई सिक्योरिटी के अंडर में रखा गया था और उनकी जो टाइट सिक्योरिटी कर रहे थे वो वहाँ के अनुनाकी जो थे सीरियन काउंसिल्स के जो पॉजिटिव अनुनाकीज थे जिन्होंने लीडरशिप रोल एक्सेप्ट किया था सीरियन काउंसिल्स में वो उनका टाइट सिक्योरिटी कर रहे थे वो उसकी सिक्योरिटी में थे। जो टेम्पलर अनूस थे उनको बैन कर दिया गया था वो एंटर नहीं कर सकते थे इन प्रेमाइसिस में पिरामिड्स में फिनिक्स में वो नहीं कर सकते थे ओके जिसकी वजह से अब ये हुआ कि जो सीरियन काउंसिल के अनुनाकीज थे उन्होंने इजिप्ट में अपना एक स्ट्रॉन्ग होल्ड बना लिया था ओके और जैसे कि मैंने बताया इस पूरी वजह से जो है एक तरीके के जो अनुनाकी रेजिस्टेंस ग्रुप थे और जो टेम्पलर अनु थे उनको बड़ा ही गुस्सा आया इस चीज़ को लेके कि उनको क्यों बैन लगाया गया है उनको एंटर क्यों नहीं करने दिया गया है ओके सो गार्जियनशिप जो थी आर्क ऑफ द कवनेंट की वो स्लोली स्लोली जो है वो सीरियन अनुनाकी से टर्न होकर के अनु मेल्चिस्डिक क्लोइस्टर अनु मेल्चिस्डिक रेस हिब्रूज और सेरिस इजिप्शियंस में ट्रांसफ़र हो गई। सो, ये बने अर्ली इजिप्शियन प्रीस्ट क्राफ्ट्स के मेंबर्स ओके यानी कि अनु मेल्चिस्डिक्स मेल्चिस्डिक क्लोइस्टर रेस हिब्रूज और सेरिस इजिप्शियंस अब ये बन गए primary members okay early Egyptian priest craft के। इधर टेम्पलर अनु जो थे वो बड़े ही गुस्सा थे उनको बहुत ज़्यादा गुस्सा आ रहा था कि उनको क्यों परमिशन नहीं है वो क्यों इनर अर्थ में नहीं एंटर कर सकते या वो आर्क ऑफ द कवनेंट को क्यों यूज़ नहीं कर सकते। ओके इसलिए उन्होंने एक प्लान बनाया ओके टेम्पलर अनु ने बोला ओके फाइन ठीक है आप हमें नहीं घूम एंटर करने दे सकते ना कोई बात नहीं। हम एक प्लान बनाते हैं। उन्होंने एक प्लान बनाया कि वो कैसे इनर अर्थ की जो इनर अर्थ के पोर्टल्स इनर अर्थ की सिविलाइजेशन इनर अर्थ की टेरिटरीज हैं उनको वो कॉन्कर करेंगे उनको वो जीतेंगे उनको उनके ऊपर वो युद्ध करेंगे ओके और इनको मोटिवेट कर रहे थे अनुनाकी रेजिस्टेंस ग्रुप यानी कि वो आग में घी का डालने का काम कर रहे थे। अनुनाकी रेजिस्टेंस ग्रुप जो थे वो टेम्पलर अनु को मोटिवेट कर रहे थे कि तुम करो ओके हम तुम्हारे साथ हैं ऐसे कैसे तुम्हें एंटर नहीं करने दिया जा रहा inner earth inner earth territories में सिविलाइजेशंस में ओके सो जो टेम्पलर अनु है उन्होंने एक प्लान बनाया और उन्होंने ये प्लान बनाया कि वो इनर अर्थ सिविलाइजेशंस में सिटीज़ में घुसेंगे और वो कैसे घुसेंगे कि वो जो एटलांटिन क्रिस्टल जनरेटर्स हैं ओके, एटलांटिस में जो है क्रिस्टल जनरेटर्स थे, उनको यूज़ करके वो उस इलेक्ट्रोमैग्नेटिक बैरियर्स को जो है तोड़ेंगे, हटा देंगे, जो सिक्योर करता है इनर अर्थ पोर्टल्स। यानी कि inner earth portals, inner earth civilization है। ओके, इनर अर्थ सिविलाइजेशन के बाहर उसमें एंटर करने के लिए इनर अर्थ पोर्टल्स बनाए हुए हैं। उन इनर अर्थ पोर्टल्स के ऊपर एक इलेक्ट्रोमैग्नेटिक बैरियर्स बनाए गए हैं जो कि उनको, उन बैरियर्स में आप उन पोर्टल्स को आप यूज़ नहीं कर सकते because उनके ऊपर एक तरीके की एक शीट चढ़ी हुई है, एक तरीके की एक सिक्योरिटी शील्ड चढ़ी हुई है, एक वॉल लगी हुई है। ओके, ऐसा समझ सकते हैं हम, एक वॉल लगी हुई है जो कि इलेक्ट्रोमैग्नेटिक बैरियर्स हैं। ठीक है, तो इन्होंने क्या करना शुरू किया अब हम वो जानते हैं। लेकिन जब उन्होंने उसको प्रैक्टिकली किया तब उनको समझ में आया कि जो इनर अर्थ पोर्टल शील्ड लगी हुई है, एक शील्ड लगी हुई है जो कि प्रोटेक्ट करती है उन पोर्टल्स को, उन पोर्टल्स में आप एंटर नहीं कर सकते क्योंकि उस पर एक फ्रिक्वेंसी बैरियर्स है, एक इलेक्ट्रोमैग्नेटिक बैरियर्स लगे हुए हैं, उनको डिस्ट्रॉय करना उतना आसान नहीं है। ओके, लेकिन इन्होंने कोशिश तो की। ओके, सो टेम्पलर अनु ने अपना कॉन्क्वेस्ट करना शुरू कर दिया। ओके, और उन्होंने शुरू किया यहाँ से जहाँ पे हमारा कॉन्टिनेंट अटलांटिस है। ओके, जब तक ये सारी बातें कि वो ऐसा कुछ करने वाले हैं, ये सीरियन काउंसिल को पता चल गया और सब सीरियन काउंसिल को ये बात पता चली कि वो एक ऐसा प्लान कर रहे हैं और वो उन्होंने ऐसा वो करने वाले हैं, तो उन्होंने उस समय पे बहुत सारे ग्रुप्स जो एटलांटिस में थे उनको वहाँ से हटा दिया और उनको डिस्ट्रीब्यूट कर दिया, फैला दिया throughout the various locations of the globe और इजिप्ट में। यानी कि जो वहाँ के ग्रुप्स थे, एटलांटिस के ग्रुप्स थे, उन्होंने वहाँ से उन लोगों को हटा के उन ग्रुप्स को हटा दिया एटलांटिस से, क्योंकि सीरियन काउंसिल को पता था कि वो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक बैरियर जो लगा हुआ है उन पोर्टल्स को सिक्योर कर रहा है, वो शील्ड, वो शील्ड ये नहीं तोड़ सकते, वो शील्ड को ब्रेक नहीं कर सकते, लेकिन जो वो करने जा रहे हैं उसका रिजल्ट क्या हो सकता है, बहुत खतरनाक हो सकता है। ठीक है, सो उन्होंने क्या किया कि एटलांटिस में जो ग्रुप्स थे, वहाँ पे जो लोग थे, उन्होंने उन सीरियन काउंसिल ने उन ग्रुप्स को वहाँ से हटा करके कुछ को इजिप्ट शिफ्ट कर दिया, कुछ को पूरे अर्थ पे अलग-अलग जगह पे वहाँ पे शिफ्ट कर दिया गया। उन्होंने क्या किया, अब इधर टेम्पलर अनु ने क्या किया, उन्होंने जो क्रिस्टल पावर जनरेटर्स थे वहाँ से एक्सेसिव पावर्स को, पावर्स भेजी गई, वहाँ से एनर्जी को भेजा। ओके, और जब उन्होंने उस एनर्जी को भेजा नीचे, जो वो चाह रहे थे कि वो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक जो बैरियर्स लगे हुए हैं, शील्ड लगी हुई हैं, उनको वो हटा देंगे, तोड़ देंगे। ओके, सब उन्होंने फोर्सफुली एक्सेसिव पावर भेज दी। उन्होंने क्या किया, बहुत सारी एनर्जी जो है नीचे भेज दी। उन्हें लगा बहुत सारी एनर्जी भेजेंगे तो मेन जनरेटर से तो वो क्रिस्टल जो है, वो जो नीचे बैरियर्स लगे हुए हैं वो टूट जाएँगे, वो शील्ड हट जाएगी, लेकिन ऐसा हुआ नहीं। तो जब उन्होंने बहुत सारी एक्सेसिव पावर भेजी उनके एक मेन क्रिस्टल जनरेटर से, तब वो एनर्जी भेजने की वजह से जो वो क्रिस्टल यूनिट थी वही फट गई। और जब वो फटी तब उसमें से इतना बड़ा धमाका हुआ कि आप ऐसा समझ लीजिए कि जब एक एटम बम फटता है उसका जो फोर्स होता है उससे दस गुना ज़्यादा।
जिसकी वजह से दूसरे जो छोटे जनरेटर्स थे एटलांटिस में वो भी फट गए, जिसकी वजह से एटलांटिस का जो कॉन्टिनेंट था वो पूरा आ, कहते हैं ना रिप अपार्ट हो गया, पूरे टुकड़े होते चले गए उसके। और जो उसकी मेजोरिटी ऑफ लैंड थी, जो पूरा टर्टल मैंने आपको कल दिखाया था, वो पूरा टर्टल जो है, वो पूरी लैंड जो है वो फट गई, टूट गई, ब्रेक हो गई और वो पूरी की पूरी पानी के अंदर चली गई। इस एक्सप्लोजन के बाद एटलांटिस जो है वो तीन आइलैंड्स में रह गया। ओके, जो मैंने आपको पहले आ, कल के वीडियो में बताया था, ब्रुआ एटलांटिस, नुहासा एटलांटिस और लोहास एटलांटिस, यानी तीन आइलैंड्स रह गए सिर्फ। पहले पूरा एक लैंड हुआ करता था, लेकिन इस इंसिडेंट के बाद जो है, क्योंकि क्रिस्टल यूनिट्स एक्सप्लोड हो गए, जिसकी वजह से जो मेजोरिटी ऑफ लैंड मास था एटलांटिस का वो समुद्र के अंदर चला गया और जो एटलांटिस पूरा कॉन्टिनेंट हुआ करता था वो अब तीन आइलैंड्स में बन गया। ओके, सो, जैसे कि मैंने आपको बताया कि इस एक्सप्लोजन होने से पहले ही सीरियन काउंसिल्स को पता चल गया था कि वो ऐसा करने वाले हैं, इसलिए उन्होंने वहाँ से सभी को हटा दिया गया था। वहाँ से बहुत सारी पॉपुलेशन जो थी वहाँ से उनको हटा दिया गया था। कुछ को इनर अर्थ में ले जाया गया, कुछ को इजिप्ट में ले जाया गया, कुछ को पूरे प्लानट अर्थ पे अलग अलग जगह पे डिस्ट्रीब्यूट कर दिया गया। इजिप्शियंस को पहले ही बता दिया गया था कि ऐसा एक इवेंट होने वाला है। सो, बहुत सारे जो कल्चर्स थे इजिप्ट में, जो लोग थे वो सारे के सारे अंडरग्राउंड चले गए, इनर अर्थ कम्युनिटीज में चले गए, वहाँ पे वो रहने लग गए। और जब अर्थ की जो चेंजेस होने वाले थे, उन जो रिजल्ट होने वाला था उस एक्सप्लोजन से, उन सभी को पता था कि ऐसा होने वाला है। ओके, क्योंकि उन्हें पहले ही बता दिया गया था, तो उन सभी को इनर अर्थ में एंट्री हो गई, यानी वो सभी इनर अर्थ पोर्टल्स में चले गए। इजिप्ट कल्चर्स भी जितने भी ग्रुप्स थे वो सभी इनर अर्थ के पोर्टल्स में चले गए। इस एक्सप्लोजन में अटलांटिस में अर्थ वापस से अपने टाइटल, मतलब अपने एक्सेस पॉइंट से फिर से पोल शिफ्ट हुआ, जो पूरी तरीके से अपने एक्सेस पॉइंट से थोड़ा सा हिली, ओके, वापस से हिली, जिसकी वजह से जो अर्थ की ग्रिड्स थी वो आउट ऑफ बैलेंस हुई, जिसकी वजह से जो एनर्जेटिक लिंक्स बनाए गए थे Pyramids of Giza और साइरस बी स्टार सिस्टम के बीच में, वो सब कुछ आउट ऑफ बैलेंस हुआ, ब्रेक हो गया। Okay, so great pyramid of Giza जो था, जिसको वो इंटरस्टेलर टेलीपोर्टेशन की तरह यूज करते थे, वो अब वो यूज नहीं कर सकते थे, क्योंकि जो उनके बीच में एनर्जेटिक लिंक बनाया गया था वो लिंक टूट गया था इस एक्सप्लोजन में। Okay, ark of the covenant stable रहा, लेकिन जो सरफेस कंडीशंस थी, यानी अर्थ के ऊपर जो कंडीशंस थी, वो पूरी तरीके से केओस में चली गई, यानी बहुत बुरी तरीके से जो अर्थ की कंडीशंस थी वो केओस में चली गई। एक पोल टिल्ट हुआ जिसकी वजह से मैसिव फ्लड आया, बहुत बड़ा एक फ्लड आया बहुत सारी प्लेसेस में, अटलांटिस में नहीं, पूरे एक ग्लोबल लेवल पे एक फ्लड आया। ओके, और बहुत सारे जो लैंड मैसेस थे वो डूब गए पानी के अंदर और वहाँ पे अब लैंड मास आ गया, यानी उनके टुकड़े हो गए।
लेकिन जब एक बार सरफेस कंडीशंस वापस से स्टेबलाइज हुई, वापस से ठीक हुई, तब रेसेस जो हैं वो वापस से इनर अर्थ से वापस से बाहर निकल के अर्थ के सरफेस पे आई। और जब वो वापस से सरफेस पे आई तब अनुनाकी रेजिस्टेंस ग्रुप जो थे उन्होंने क्या किया, उन्होंने अभी भी हार नहीं मानी है। ओके, यहाँ पे उन्होंने अपने जो टेम्पलर अनुज थे उन्होंने उनको रेस्क्यू किया और उनको वापस से दोबारा से अटलांटिस के जो आइलैंड्स थे वहाँ पे उनको वापस से भेज दिया कि तुम अब वापस से अपने आइलैंड पे जाओ, अटलांटिस, अब अटलांटिस तीन टुकड़ों में बच बन गया है, तुम, तुम वापस से वहां पे जाओ। सो अनुनाकी रेजिस्टेंस ग्रुप जो था उन्होंने अपने टेम्पलर अनु को जो है इकट्ठा किया, उस ग्रुप को पूरा रेस्क्यू किया और उनको वापस से अटलांटिस के जो आइलैंड था वहां पे भेज दिया और उनकी मदद की कि वापस वो अपना सिविलाइजेशन रिकंस्ट्रक्ट कर सकें। ओके, जो सीरियन काउंसिल के अनुनाकी थे, यानी जो पॉजिटिव अनुनाकी थे सीरियन काउंसिल्स के, वो इजिप्ट में ही रहे। ओके, और उन्होंने अपना इन्फ्लुएंस जो है अटलांटिन आइलैंड टेरिटरी में भी किया और वहां से उन्होंने जो अटलांटिन और अनु मेल्चिस्डिक सर्वाइवर्स थे जो इनर अर्थ में चले गए थे उनको वहां से शिफ्ट करके, अटलांटिन्स को वहां से शिफ्ट करके वापस से इजिप्ट में शिफ्ट कर दिया गया और उनको समझाया, ठीक है, कि आप अपना Anunnaki resistance affiliation give up करो, यानी कि अटला, जो अनुनाकी रेजिस्टेंस ग्रुप है वो क्या कर रहा है, ज़रा आंखें खोलो। ओके, सो जो अनु मेल्चिस्डिक्स थे, यानी कि जिनकी टेम्पल, जिनके अंदर डीएनए सील्स के अंदर अभी भी वो टेम्पलर सील नहीं आई थी, जो उनके डीएनए खराब नहीं हुए थे वो ग्रुप, और जो अटलांटिन के जो सिविलाइजेशन के जो लोग थे उन लोगों की आंखें खोली गई और उनको बताया गया, सीरियन काउंसिल ने उनको बताया कि आप उनको सपोर्ट करना बंद करो, ठीक है, देखो कि वो क्या कर रहे हैं। सो, वापस से उनको लॉ ऑफ वन बताया गया, वापस से लॉ ऑफ वन सिखाना शुरू हो गया अटलांटिक आइलैंड कल्चर्स में बिटवीन थर्टी थाउजेंड से लेके ट्वेल्व थाउजेंड फाइव हंड्रेड ईयर्स पहले तक। अब आइलैंड जो था वो तीन हिस्सों में बढ़ गया था। ओके, जो अनुनाकी थे सीरियन काउंसिल्स के, यानी कि जो पॉजिटिव अनुनाकी थे, और जो आर्क ऑफ द कवेनेंट था वो, वो, वो प्रोटेक्ट था, वो बेसिकली उसकी प्रोटेक्शन हो रखी थी, वो सिक्योरिटी में था। सो वो बेसिकली अनुनाकी रेजिस्टेंस जो ग्रुप था वो इन्फिल्ट्रेट नहीं कर सकता था। लेकिन जो अ, इस पूरे एक्सप्लोजन में आर्क ऑफ द कवेनेंट और गीजा और पोर्टल, जो मैंने आपको बताया कि जो गीजा पोर्टल था उसका जो लोकेशन था वो पूरी तरीके से शिफ्ट हो गया था, मतलब जो एनर्जेटिक बैरियर बना रखा था तो गीजा का जो पोर्टल था वो पूरी तरीके से हिल गया था, जिसकी वजह से गैलेक्टिक फेडरेशन और सीरियन काउंसिल जो हैं वो नहीं आ सकते थे अर्थ पे। अगर कुछ भी, अ, गीज, अ, यहाँ पे होता है तो वो नहीं आ सकते थे तुरंत, क्योंकि वो गीजा पे जो टेलीपोर्टेशन की तरह यूज किया जाता था वो पूरी तरीके से हिल गया था, उनका एनर्जेटिक बैरियर्स।
So around 12,500 years ago जो अनुनाकी रेजिस्टेंस ग्रुप थे उनको बहुत ज़्यादा गुस्सा आया कि उन्होंने अपना जो है वो जो स्ट्रॉन्ग होल्ड बना रखा था अटलांटिस पे, ओके, उन्होंने अटलांटिस पे अपना बड़ा कब्जा कर रखा था, वहाँ पे वो वहाँ की सिविलाइजेशंस को करप्ट कर रहे थे, वहाँ उन लोगों को भड़का भी रहे थे, उनका स्ट्रॉन्ग होल्ड था वहाँ पे, ठीक है, उन्होंने उस स्ट्रॉन्ग होल्ड को खो दिया है। इस वजह से उन्होंने लॉन्च किया एक aggressive air strike against Sirian Council Anunnaki outpost on Mars और उसके बाद इजिप्ट में। और उनका इंटेंशन था कि वो डिस्ट्रॉय करना चाहते थे आर्क ऑफ द कवेनेंट को और क्लेम करना चाहते थे dominion over earth civilizations. Okay, so जो मार्टिन आउटपोस्ट था वो टेक ओवर कर दिया गया और मतलब बेसिकली वो डिस्ट्रॉय हो गया। सो बेसिकली जैसे मैंने आपको बताया था कि उनका ध्यान भटकाने के लिए मार्स पे सीरियन काउंसिल्स ने जो है वहाँ पे एक आउट ऑब्जर्वेशन आउटपोस्ट बना दिया गया था। सो इनको बड़ा ही गुस्सा आया कि इन्होंने बड़ी मुश्किल से स्ट्रॉन्ग होल्ड बनाया गया था, बनाया था एटलांटिस पे, ओके, और इन्होंने जो पॉजिटिव अनुनाकीज हैं जो सीरियन काउंसिल ग्रुप में है, इन्होंने जो है क्यों बता दिया लोगों को, उनकी आँखें क्यों खोल दी, उनको क्यों बताया कि हमें नहीं सपोर्ट करो। सो उनको बड़ा ही गुस्सा है because उन्हें वो लॉस हो गया, उनको लोग सपोर्ट करना बंद कर चुके थे, उनको उनकी आँखें खुल गई थी, ओके। सो इस वजह से उन्होंने एयर स्ट्राइक्स किए मार्स पे, जिसकी वजह से उन्होंने वो जो ऑब्जर्वेशन आउटपोस्ट बनाया गया था मार्स पे उसको उन्होंने डिस्ट्रॉय कर दिया, ओके। और उनका, उनका जो पूरा पर्पस था वो ये था कि पहले हम मार्स पे उस आउटपोस्ट को ख़त्म करते हैं, उसको डिस्ट्रॉय करते हैं, उसके बाद हम इजिप्ट में आएँगे और जब हम इजिप्ट में आएँगे तब हम जो आर्क ऑफ द कवेनेंट है उसको भी डिस्ट्रॉय करेंगे और फिर हम अर्थ सिविलाइजेशन पे पूरे पे हम डोमिनेंट करेंगे, हम राज करेंगे, ठीक है। सो जो मार्टिन आउटपोस्ट था वो डिस्ट्रॉय हो गया और जो सीरियन काउंसिल और वेरियस इंटरस्टेलर एलाइज थी उन्होंने टेक ओवर अटेम्प्ट किया और अनुनाकी रेजिस्टेंस ग्रुप को अर्थ से दूर लेके चले गए और उन्होंने उनको वहां शिफ्ट कर दिया जहां था प्लैनेट निब्रू, ओके। लेकिन जब वो यहाँ पे आए, वो यहाँ पे टाइम पे नहीं आ पाए जब वो डिस्ट्रक्शन करने जा रहे थे ग्रेट Pyramids of Giza का, जो फिनिक्स का और दूसरे कल्चर्स का जो सेंटर्स थे इजिप्ट के, यानी कि जो एटलांटिस में एक्सप्लोजन हुआ, जो इस एक्सप्लोजन के पहले जो है वो मार्स पे चले गए थे, वहाँ पे उन्होंने ऑब्जर्वेशन आउटपोस्ट को बेसिकली डिस्ट्रॉय किया। तो उस समय तो उन्होंने वो उस वॉर में अटला जो अनुनाकी रेजिस्टेंस ग्रुप थे उन्होंने उनको उठा के प्लैनेट निब्रू में वापस से भेज दिया, ओके, वहाँ वो वॉर जीता बेसिकली सीरियन काउंसिल्स ने। लेकिन जब तक वो अर्थ पे आए, जब तक यहाँ पे एक्सप्लोजन हो चुका था, ओके, सो वो यहाँ की सिविलाइजेशंस को नहीं बचा पाए, ओके। सो पोर्टल ब्रिज जो था आर्क ऑफ द कवेनेंट का वो सर्वाइव किया इस अटैक में, लेकिन जो इनर अर्थ टेरिटरीज थी उन, उनको बड़ा ही नुकसान पहुंचा। जो पिरामिड्स थे, फिनिक्स थे और दूसरे इजिप्शियन कल्चर्स थे, उन सभी को वापस से रीबिल्ड करना पड़ा, ओके। जो अटलांटियन आइलैंड्स थे वो डायरेक्टली इन्वॉल्व नहीं थे इन अटैक्स में, ओके, लेकिन जो उनके रेजिस्टेंस लॉयल टेम्पलर अनु थे, ओके, उन्होंने माइनर अपराइजिंग की against Sirian Council loyalist relatives, और जब तक उनको टेम्पररी बेसिकली अंडरग्राउंड जो है उनको भी भेज दिया गया। एटलांटिन आइलैंड जो है वो कंटिन्यू जो है वहाँ पे टेंशन्स बढ़ने लग गए दो ग्रुप्स के बीच में ओके एक वो ग्रुप जो कि रेजिस्टेंस ग्रुप जो अनुनाकी रेजिस्टेंस ग्रुप के लॉयल टेम्पलर अनु ग्रुप था ओका ओके और दूसरा ग्रुप जो कि अनु मेल्चिज़ेडेक ग्रुप थे और अटलांटन सिविलाइजेशंस थे, ठीक है। सो 9500 बीसी में जो रेजिस्टेंस ग्रुप के लॉयल टेम्पलर अनु थे, उन्होंने वापस से स्ट्रॉन्ग होल्ड ले लिया अटलांटिस में। जो स्ट्रॉन्ग होल्ड वो खो चुके थे अपना, ओके, कब्जा खो चुके थे अटलांटिस पे, वो वापस से अपना अटलांटिस पे कब्जा कर चुके थे। इधर इजिप्ट में जो रेजिस्टेंस अटैक हुआ उसमें Sirian council Anunnaki, Anu Melchizedek, Melchizedek cloister race, Ceres Egyptians, इन्होंने वापस से रीबिल्ड किए प्राइमरी स्ट्रक्चर्स उनके सिविलाइजेशंस के। जो आंक्स थे जिनके अंदर वो एनर्जी स्टोर करके रखते थे, उनको छुपाना पड़ा इनर अर्थ में, because उस रेड में, because अगर एक बार उनके हाथ में वो आंक्स आ जाते अनुनाकी रेजिस्टेंस ग्रुप के, तो क्या तबाही मचती आप समझ सकते हैं। सो, जब ये सब कुछ चल रहा था उस समय वो आंक्स को इनर अर्थ के अंदर ले गए थे, वहाँ उन्होंने छुपा दिया। और जब इनको वापस से Pyramids of Giza,Sphinx और दूसरे स्ट्रक्चर्स को दोबारा से बनाना था, रीबिल्ड करना था, तब वो उन आंक्स को वापस से लेकर के आए अर्थ सरफेस पे। सो फिनिक्स और ग्रेट पिरामिड को वापस से प्लेस किया गया उनकी लोकेशन मार्क्स से, ओके, जो कि वापस से एक सिक्योरिटी वॉल की तरह काम कर रहा था आर्क ऑफ द कवेनेंट को और इनर अर्थ पोर्टल को, ठीक है। So great pyramid of Giza का जो पिरामिड्स है उसको स्लाइटली रीअलाइन किया गया, एक तरीके का दोबारा से उसको रिकंस्ट्रक्ट किया गया ताकि उसको वो हार्मोनिक रेजोनेंस लिंक बना सकें, वो क्रिएट कर सकें। लेकिन इस बार वो साइरस बी जो स्टार सिस्टम है वहाँ से वो लिंक नहीं बना सकते थे क्योंकि ऑलरेडी वो टिल्ट हो चुका था। तो उन्होंने जो है दूसरा स्टार सिस्टम चूज किया और उन्होंने दूसरा स्टार सिस्टम चूज किया, वो था पेलेडियन स्टार सिस्टम। जो पेलेडियन स्टार सिस्टम में प्लैनेट एल्सियन है, वहाँ से उन्होंने ग्रेट Pyramids of Giza को वापस से रीअलाइन किया, जिसकी वजह से अब वापस से ग्रेट Pyramids of Giza जो है वो स्ट्रक्चर जो है वो वापस से यूज किया जा सकता था as interstellar teleportation. Okay, so original जैसे मैंने आपको बताया, ओरिजिनल जो अलाइनमेंट था साइरस बी स्टार सिस्टम का वो वापस से अलाइनमेंट नहीं हो सकता था क्योंकि पोल टिल्ट हो गया था, अर्थ की जो टिल्ट थी, एक्सिस पॉइंट्स थे वो हिल गए थे, टेढ़ी हो गई थी। ओके, सो जो third eye of Horus portal bridge था जो साइरस बी में जाता था, जिसको हम हॉल ऑफ एमोरा भी बोलते हैं, ओके, वो ऑपरेशनल तो रहा स्मॉलर स्केल विजिटेशंस के लिए। अब अर्थ जो था बहुत ही मोर क्लोजली अलाइनमेंट हो गया स्टीलर इंटर, इंटरस्टेलर एनर्जी से जो रन कर रही थी पेलेडियन स्टार सिस्टम से। सो बेसिकली जो न्यू पिरामिड्स जो थे उनकी एनर्जेटिक अलाइनमेंट की गई पेलेडियन स्टार सिस्टम्स में। ओके, जो पेलेडियन स्टार सिस्टम है उसमें एक प्लैनेट है एल्सियन। सो एल्सियन से उनकी एनर्जेटिक अलाइनमेंट की गई। ओके, अब वापस से सिविलाइजेशन जो थी अर्थ की वो कंटिन्यू प्रॉस्पर करने लगी और सभी वापस से इंटरस्टेलर विजिटेशन जो थे वो सीरन और पेलेडियन वापस स्टार सिस्टम एलाइज जो हमारे गार्जियन रेसेस हैं वो अर्थ पे आती थी विजिट करने के लिए और वापस से अर्थ की सिविलाइजेशन प्रॉस्पर होने लगी। इधर एटलांटिस कंटिन्यू डाइग्रेस कर रहा था because वहाँ पे जो है टेम्पलर अनु अपना इन्फ्लुएंस कर रहे थे, उन्होंने कब्जा कर लिया था एटलांटिस पे। सो जो क्रिस्टल जनरेटर्स थे उनको एडॉप्ट किया गया था एक तरीके से उन डिवाइसेस में, ताकि और वो उन डिवाइसेस को यूज़ कर रहे थे, वो टॉर्चर कर रहे थे। यानी कि वो एक तरीके का एक ऐसा पीरियड चल रहा था एटलांटिस सिविलाइजेशन में जहाँ पे वो क्रिस्टल जनरेटर्स अभी भी हैं और वो उन क्रिस्टल जनरेटर्स को यूज़ नहीं कर रहे थे बल्कि वो मिसयूज़ कर रहे थे उस एनर्जी का, वो उस एनर्जी से वो टॉर्चर कर रहे थे, ठीक है। सो, जो आर्क ऑफ द कवेनेंट था और इनर अर्थ था, इनर अर्थ पोर्टल्स थे, इनर अर्थ सिविलाइजेशंस थी, वो रिमेन सेफ रही under protection of Sirian councils और अर्थ ने अपनी नेक्स्ट साइकिल शुरू की जो कि 26,556 इयर्स की इवोल्यूशन साइकिल है, जिसको हम बोल रहे हैं stellar activation cycle, okay, ascension cycle और स्टारगेट ओपनिंग साइकिल। जैसे कि मैंने आपको पहले बताया कि जब हमारी थर्ड सीडिंग शुरू हो रही थी उस समय हमारे जो जीन कोड्स थे वो बड़े ही स्ट्रांग रखे गए, ओके। उनको स्ट्रांग रखने का रीज़न था because पहले स्टार सीड्स को सीड किया, फिर क्लोएस्टर रेसेस को सीड किया, फिर रूट रेसेस को सीड किया। उनको जेनेटिक कोडिंग इन्होंने इतनी स्ट्रांग इसलिए रखी थी because बहुत जल्दी अर्थ जो थी वो अपने नए टाइम साइकिल में एंटर करने वाली थी, असेंशन साइकिल्स में एंटर करने वाली थी, जो कि 26,556 ईयर की टाइम साइकिल है, ओके, यानी कि सारे स्टारगेट्स ओपन होने वाले थे। सो इस टाइम फ्रेम पे अब जो है वो अर्थ, अर्थ जो है वो एंटर कर रही थी अर्थ न्यू टाइम साइकिल में, यानी 26,506, uh, 56 ईयर साइकिल में। ये बात है आज से uh, 22,326 बीसी की, ओके। लेकिन उनके पास बड़ा ही चैलेंज था because उनको अर्थ को जो है रीबैलेंस करना था अपनी एनर्जेटिक ग्रिड को, जो अटलांटियन एक्सप्लोजन में हुआ, ओके, जो 28,000 में हुआ, यानी कि अटलांटियन एक्सप्लोजन जो इन्होंने किया अभी जिस बारे में हमने बात की है, उस वो अटलांटियन एक्सप्लोजन हुआ था 28,000 बीसी में और 22,326 बीसी में अर्थ जो है एंटर कर रही थी असेंशन टाइम साइकिल में। सो, दूसरी साइकिल, ओल्ड साइकिल जो थी वो उसका क्लोज हो रहा था और एक natural period of dimensional blending जो थी, जो कि स्फेयर ऑफ एमेंटी जो है वापस से री एंटर हो सकता है अर्थ कोर में, जिसकी वजह से बहुत सारे सेटबैक्स हो सकते हैं। इस वजह से बहुत ज़रूरी हो गया कि प्लैनेटर, प्लैनेटरी यानी अर्थ इस समय अपनी अर्थ की जो ग्रिड है वो रीबैलेंस की जाए। अर्थ की ग्रिड अगर वाइब्रेट नहीं करेगी उतनी हाई फ्रिक्वेंसी पे जहाँ पे स्फेयर ऑफ एमेंटी को रिटर्न आना है, तो हमें वापस से हाँ, जो ह्यूमन इवोल्यूशन है वो स्लो हो जाएगा और हम वापस से नई साइकिल में फंस, हमें वेट करना पड़ेगा बेसिकली अगली साइकिल तक के लिए। सो, जो नई साइकिल जो शुरू होने वाली थी वो 22,326 बीसी में शुरू होने वाली थी, जहाँ पे हॉल ऑफ एमेंती जो थे वो क्लोज रह गए मासेस के लिए, यानी कि हॉल ऑफ एमेंती नहीं खुल पाए और ह्यूमन इवोल्यूशन स्लो डाउन हो गया। जब भी साइकिल शुरू होती है तब उसका एक पूरा प्रोसेस है, जैसे हमने पहले पार्ट्स में जाना है कि कैसे हर, पहले फर्स्ट 4426 ईयर्स की जो साइकिल होती है, जो पहली न्यू साइकिल रिप्रेजेंट करता है, वो ग्रेट प्रॉमिस होता है, ठीक है। तो कुछ टाइम पे उस समय पे अर्थ हॉल ऑफ एमेंती खुलता है, उसका एक पूरा प्रोसेस है। तो चलिए पहले उस प्रोसेस को जानते हैं कि क्या प्रोसेस था। सो, जो पहली 4426 ईयर्स की जो नई साइकिल थी वो रिप्रेजेंट कर रही थी एक ग्रेट प्रॉमिस कि इस साइकिल पीरियड को हम कंटिन्यू कर सकते हैं। ये नेचुरल पॉइंट है जब अर्थ अपने दो मॉर्फोजेनेटिक वेव्स को रिलीज करेगा, जहाँ जब वो रिलीज करेगा इन वेव्स को, तब जो वहाँ के लोग हैं वो असेंड कर पाएंगे तारा पे, लेकिन वो तभी असेंड कर पाएंगे जब हॉल ऑफ एमेंती ओपन होगा। सो, जो पहली मॉर्फोजेनेटिक वेव रिलीज की गई अर्थ से वो थी 20,113 बीसी। ओके, जो सेकेंड वेव जो थी वो रिलीज हुई इन 17,900 बीसी, लेकिन पॉपुलेशन जो थे वो असेंड नहीं कर पाए हॉल ऑफ एमेंती से, क्योंकि हॉल ऑफ एमेंती ओपन ही नहीं हुआ। जैसे मैंने बताया हॉल ऑफ एमेंती को ओपन होना बहुत ज़रूरी है। सो हॉल ऑफ एमेंती ओपन ही नहीं हुआ। सो 26,556 ईयर की जो नेचुरल टाइम साइकिल है अर्थ की, उस समय पे मॉर्फोजेनेटिक वेव्स रिलीज होती हैं सिर्फ चार टाइम पीरियड में। पहली दो वेव्स रिलीज होती हैं जो पहले फर्स्ट 4426 ईयर्स की साइकिल होती है, और जो लास्ट दो वेव्स रिलीज होती हैं वो लास्ट की 4426 ईयर की साइकिल पे। सो, जो पहली दो साइकिल रिलीज हुई, ओके, जैसे मैंने आपको बताया पहली पहली वेव रिलीज हुई 20,113 बीसी में, और जो सेकेंड वेव हुई 17,900 बीसी में, उस समय हॉल ऑफ एमेंती ओपन नहीं हो पाया। अब बची लास्ट की दो साइकिल, लास्ट की दो बारी, जब हॉल ऑफ एमेंती अगर ओपन होता है तो हम सभी असेंड कर जाएंगे। ओके, सो जो लास्ट की दो साइकिल्स थी जो जिनको हम 4426 ईयर का पीरियड पे आती हैं, जहाँ पे ओपन और क्लोजिंग साइकिल है 26,556 ईयर साइकिल, इसको बोलते हैं हम असेंशन साइकिल। क्योंकि हॉल ऑफ एमेंती ओपन नहीं हो पाए थे पहली फर्स्ट असेंशन साइकिल में जो नई साइकिल्स थी, इसलिए वो सोल्स जो डायमेंशन टू में थी वो ट्रैप्ड रही, अभी भी ट्रैप्ड हैं वो एलिमेंटल किंगडम में, एलिमेंटल लेवल पे डायमेंशन टू में, और डायमेंशन फोर जो एस्ट्रल किंगडम है, एस्ट्रल एस्ट्रल लेवल पे है, उसके साथ साथ जो अर्थ पे जो ह्यूमन सोल्स हैं वो सभी ट्रैप्ड हो गए और सभी को वेट करना था अंटिल जो फाइनल असेंशन टाइम साइकिल आने वाली थी, जो 26,506, 56 की ईयर की टाइम साइकिल है, ताकि हम सब असेंड कर सकें। यानी टोटल चार साइकिल्स होती हैं।
दो साइकिल आती हैं पहले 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 के 4426 ईयर्स पे और जो लास्ट की दो साइकिल आती हैं लास्ट जब वो साइकिल कंप्लीट होने वाली होती है। जब पहली दो वेव आई मॉर्फोजेनेटिक वेव्स जो रिलीज हुई उस टाइम पे हॉल ऑफ एमेंती नहीं ओपन हो पाए, जिसकी वजह से ह्यूमन सोल्स डायमेंशन टू की सोल्स डायमेंशन फोर की सोल्स हम सभी ट्रैप्ड रह गए। ओके सो 22,326 बीसी से गार्जियन रेसेस जो थी डेंसिटी यूनिवर्स टू की यानी डायमेंशन 456 की और रॉ कॉन्फिडेंसी और जो दूसरे गार्जियंस थे आर्क ऑफ द कवेनेंट के उन्होंने प्लानिंग की उन्होंने प्रिपरेशन की और उन्होंने वेट किया कि अब जो नेक्स्ट असेंशन साइकिल आएगी जो वहाँ तक हमें वेट करना पड़ेगा। इस टाइम हॉल ऑफ एमेंती ओपन होना ही होना है और वो हो चुका है। ओके because अर्थ की जो टाइम लाइन है, जो अर्थ की ग्रिड है, वो उस समय उतनी हाई होनी चाहिए कि वो स्फेयर ऑफ एमेंती को होल्ड कर सके, ताकि इस बार जितनी भी सोल्स ट्रैप्ड हैं ओके डेंसिटी यूनिवर्स वन के अंदर यानी डायमेंशन वन टू एंड थ्री के अंदर वो सभी को परमिशन मिल सके, वो सभी जो है अल्लाह उनको सभी को वो असेंड कर सकें, सभी सोल्स यहाँ पे जो ट्रैप्ड है वो असेंड कर सकें। जो फाइनल असेंशन साइकिल है वो जो 26,556 ईयर की जो साइकिल है वो शुरू हो चुकी थी 196 बीसी में। सो जो पहली मॉर्फोजेनेटिक वेव असेंशन साइकिल थी वो ड्यू थी रिलीज होना ट्वेंटी टू थाउजेंड सेवनटीन में। ओके जो लास्ट मॉर्फोजेनेटिक वेव आने वाली है वो होगी four two three zero A D. So अगर हॉल ऑफ एमेंती ओपन नहीं होते हैं फाइनल असेंशन साइकिल में, सो जो सोल्स हैं वो दोबारा से असेंड नहीं हो पाएँगे और हमें तारा पे और हमें वापस से 26,556 ईयर्स की जो साइकिल है उसके लिए हमें वेट करना होगा। लेकिन अगर हॉल ऑफ एमेंती ओपन हो जाते हैं 2012 तक या फिर लास्ट टू लास्ट 4230 तक, तो अर्थ की जो रेसेस हैं वो फाइनली रिक्लेम कर पाएँगी अपनी डिविनिटी को और डिग्निटी को, अपनी हेरिटेज की, और वो वापस से प्लैनेट तारा पे असेंड कर पाएँगी, वो ये समझ पाएँगी कि उनकी इमॉर्टल बॉडी है, ओके, और हमारे ओरिजिनल ट्वेल्व स्ट्रैंड डीएनए कंस्ट्रक्शन है, उनकी कॉन्शियसनेस जो है वो ट्रैप नहीं रहेगी डेंसिटी यूनिवर्स वन में या डायमेंशन फोर एस्ट्रल ट्रेवल्स में। और जो लिविंग एंड द डेड है, बाइबल में एक बहुत अच्छी चीज़ लिखी हुई है बेसिकली कि द जो the dead will arise, okay, the living and the dead will arise, ये पूरा लिखा हुआ है। सो इसका मतलब ये है कि जो सोल्स जो हैं वो ट्रैप्ड हैं जो एस्ट्रल प्लेन्स पे, वो भी राइज कर पाएँगी, वो भी असेंड कर पाएँगी अर्थ के प्रिजन से, जेल से, और वो हेवनली लैंड जो तारा है वहाँ पे असेंड कर सकती हैं। ओके सो ये हमारे रिलीजियस टेक्स्ट में ऑलरेडी असेंशन स्टोरीज बताई गई हैं, लेकिन जो कि हमें दी गई है, लेकिन इनको एक्सप्लेन नहीं किया है उन्होंने। ओके सो इस समय जैसे मैंने आपको बताया कि हमारी हॉल ऑफ एमेंती ओपन हो चुका है 2012 में। सो हमारे पास सभी के पास ये टाइम फ्रेम है कि जहां हम अपनी इमॉर्टल बॉडी डायमेंशन ट्वेल्व में जब हमारे जब हमारे ट्वेल्व स्ट्रैंड डीएनए एक्टिवेट हो जाते हैं तो हमारी इमॉर्टल बॉडी हो जाती है, हम मरते नहीं हैं। Death is a not natural process, ये इन नेचुरल प्रोसेस नहीं है। हमारा नेचुरल प्रोसेस है कि हम असेंड करते हैं दूसरे डायमेंशंस में, अपनी बॉडी को लेकर के हम ट्रांसम्यूट करते हैं, हमारी बॉडी को हम ट्रांसम्यूट करते हैं, हमारी इमॉर्टल बॉडीज़ हैं, ओके, और हमारे ट्वेल्व स्ट्रैंड डीएनए टेम्पलेट्स हैं। ओके, सो इस वीडियो को मैं यहीं स्टॉप करती हूँ एंड आई होप अब आप समझ पाए होंगे कि कैसे पिरामिड्स को बनाया गया था और कैसे उसका अलाइनमेंट सबसे पहले साइरस बी स्टार सिस्टम से किया गया था। लेकिन जो सबसे पहला एक्सप्लोजन हुआ एटलांटिस में, जिसकी वजह से जो वो पूरा टर्टल शेप का पूरा बना हुआ था एटलांटिस कॉन्टिनेंट, वो टूट के पूरा तीन आइलैंड्स में बन गया। ओके, इस पूरे एक्सप्लोजन में जो है जो अलाइनमेंट थे, एनर्जेटिक अलाइनमेंट्स थे साइरस बी स्टार सिस्टम से, वो पूरी तरीके से अलाइनमेंट से मिस अलाइनमेंट हो गए, यानी वो अलाइनमेंट खत्म हो गए, खराब हो गए और दोबारा से उनका अलाइनमेंट किया गया। ओके, उनका अलाइनमेंट दोबारा किया गया, लेकिन साइरस बी से नहीं कर सकते थे क्योंकि जो अर्थ की ग्रिड थी वो थोड़ी सी टिल्ट हो गई, टेढ़ी हो गई एक्सेस पॉइंट से अपने। इस वजह से इस बार जो पिरामिड्स थे उनको जो है वो पेलिडियन पेलिडियन स्टार सिस्टम में एल्सियन प्लैनेट है, वहाँ से उनको एनर्जेटिक अलाइनमेंट किया गया और अब वापस से पिरामिड्स को एक इंटरस्टेलर टेलीपोर्टेशन की तरह यूज़ किया गया। आगे के पार्ट में जानेंगे कि कैसे हमारा एटलांटिस जो तीन आइलैंड्स बने हुए हैं, ओके, तीन आइलैंड्स में बन गया, ब्रुआ एटलांटिस, नो नोहासा एटलांटिस और लोहास एटलांटिस, ये तीनों आइलैंड्स पूरी तरीके से डूब गए, सिंक हो गए। ओके, इनके कुछ पार्ट्स अभी भी हैं जैसे मैंने आपको पिछले पार्ट्स में बताया, और कैसे अर्थ हमेशा अभी तक के लिए क्वारंटाइन हो गई। एक तरीके से हम नेक्स्ट पार्ट में जानेंगे कि कैसे एटलांटिस डूबा और कैसे अर्थ क्वारंटाइन हो गई। ऐसा एक बहुत बड़ा एक इवेंट हुआ जिसकी वजह से अर्थ की जो हिस्ट्री थी वो कम्प्लीटली चेंज हो गई हमेशा हमेशा के लिए, अभी तक के लिए। अब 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 हम एक नई हिस्ट्री बना रहे हैं, एक नया फ्यूचर बना रहे हैं, लेकिन अभी की एक पूरी पिक्चर ही चेंज हो गई अर्थ की। सो हम आगे के पार्ट में जानेंगे कि क्या हुआ। So sending you lots of love, healing and happy energies to my soul family जो मेरा ये वीडियो देख रहे हैं। तब तक के लिए take care of yourself and see you soon.